तो अब हम मर्ज़ी होगी उसकी फ़ोटो रखूँगा, ये कोई कानून थोड़ी है।
जी जी। जी।
अगर ऐसा ही है तो फिर बाबा साहब के अपने घर में क्यों नहीं फ़ोटो लगाते आप?
जी।
भाई बाबा साहब को लगाओ। और फिर दूसरी बात तो हम तो कहते हैं पुलिस को और इनको बीच में आने नहीं चाहिए। हमने देवी देवता को जो तोड़ा है या मान लीजिए जो हटाया है, जो भी अपने तुम समझो मतलब नहीं है, तो हमारी हमारी देव, देवी देवता और हमारी आमने सामने की जब लड़ाई है तो देवी देवता खुद समझेंगे।
जी।
इनको बोलने की क्या ज़रूरत है भाई, इनको क्या तकलीफ है?
हम्म।
और मैं तो पुलिस को एक माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से एक संदेश देना चाहता हूँ कि अनर्गल किसी को परेशान ना करें, ठीक है, वरना ये फिर अभी तो सीतापुर सीतापुर का मामला है, पूरे देश में उछलेगा और फिर धरना प्रदर्शन होंगे या फिर जो भी संवैधानिक कार्रवाई हम लोग कर पाएंगे, रोड पे उतरेंगे इनके लिए।
जी। नमस्कार देशवासियों, हम भारत में रहते हैं और भारत संविधान से चलता है और संविधान रचयिता परम पूज्य बाबा साहेब बोधिसत्व डॉक्टर अंबेडकर ने अपने अनुयायियों को जो बाईस प्रतिज्ञाएं दी हैं, उनके अनुयायी बड़ी सतर्कता के साथ और कह सकते हैं कि बड़ी शिद्दत से उन बाईस प्रतिज्ञाओं पर अमल कर रहा है। जैसे जैसे प्रचार प्रसार हो रहा है तो गांव-गांव, कस्बों कस्बों में भी ये बाहर अब चल निकली है। खासकर कुछ राजनीतिक मंचों से जब उस तरह की आवाज़ें आई हैं तो पूरे देश के अंदर सत्ताधारियों के पेट में दर्द हुआ है। जिस तरह से पूरे देश के अंदर एक राजनीतिक हड़कंप मचा है, बहुजनों की जो सरकारें हैं उनके जो नेताओं के जो बयान आए हैं, उसके बाद मीडिया जो आज तक इन विषयों से अछूती रही है, कहीं ना कहीं प्रचार ना हो जाए डॉक्टर अंबेडकर का या उनकी बाईस प्रतिज्ञाओं का या बहुजन समाज की वो आवाज़ ना दिखा दें, लेकिन अब उनकी मजबूरी पड़ गई है कि जिस तरीके से देश में हालात हैं तो मीडिया भी खुलकर इस पर चर्चा कर रही है। अभी लगभग पंद्रह दिन पहले Samta Awaaz TV पर आपने सीतापुर के गांव से एक वीडियो देखी, जिस वीडियो में बहुजन समाज के लोग जो दीवारों पर टाइल्स लगी थी देवी देवताओं की, उनको वो निकाल रहे थे। हाँ, वहाँ पर छैनी हथौड़ा नहीं मिला तो जो भी उनके पास मिला, कुल्हाड़ी, डंडे, चाकू, उनसे उन्होंने तोड़ तोड़ के उनको निकाल दिया, उन्होंने उनको घर से बाहर कर दिया। अब उस मामले पर सीतापुर के माहौली थाने में मुकदमा दर्ज हुआ है और ये मामला है कटहगरा गांव का। और कल से समाज के कुछ युवकों को थाने में बिठा के रखा हुआ है। चार लोगों के खिलाफ नामजद रिपोर्ट की गई है और पांच लोगों के खिलाफ अज्ञात में नाम दर्ज है। इसी विषय पर बात करने के लिए मौजूद है मेरे साथ बहुजन समाज पार्टी के पूर्व प्रदेश प्रभारी व वर्तमान में नमो इंफ्रा के एमडी, एमडी, एमपी आजाद साहब। सर, स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद Samta Awaaz TV के सभी दर्शकों को, मनोज अंतानी साहब आपको बहुत बहुत धन्यवाद, स्वागत है।
सर, कल से हम लोग इस पूरी खबर पर नज़र गड़ाए हुए हैं, जिस तरीके से उन दो युवकों को पुलिस ने बिठा कर रखा है, दबाव बनाया जा रहा है। क्या किस नज़रिए से इसको आप देखते हैं?
देखिए, ये सब राजनीतिक प्रकरण है और दूसरी बात, इनको देवी देवताओं से कोई मतलब है नहीं।
जी। जी।
सच तो बात यह है। बशर्ते क्या है कि ये युवा इस समय बहुजन जाग रहा है, तकलीफ ये है उनको।
जी।
बहुजन जब जाग रहा है तो देवी देवता उनको लग रहा है भाग रहा है, तो उनको तकलीफ इससे, हमारी जागरूकता से तकलीफ है।
हम्म,
मैं तो अभी देखो पुलिस को भी समझना चाहिए, जब परम पूज्य बाबा साहब ने 1927 में मनुस्मृति जला करके ये संदेश दिया पूरे देशवासियों को कि यहाँ पर मानव मानव नहीं समझा जाता मनुस्मृति, तो जब जब उनको कलम मिली, संविधान लिखा, तो मानव मानव एक समान और समानता दी।
जी।
हालाँकि उसमें कोई धर्म का गलत नहीं, संविधान में भी सबको धर्म की जगह दी है, परम पूज्य बाबा साहब ने सबका ध्यान रखा, लेकिन मनुस्मृति में सिर्फ और सिर्फ उन्होंने किसी एक वर्ण व्यवस्था को लेकर के उच्च बना दिया, बाकी सब उनके लिए शूद्र ही है।
जी। जी।
तो उस चीज़ को आज संविधान मिला, हमको पढ़ने लिखने की ताकत मिली और हम सत्ता में भी आए।
जी।
जब हमने सत्ता का मज़ा चखा तब लगा कि नहीं, हम ही हमें हम हम ही शासक होना चाहिए। ये तकलीफ उन सामंती कुछ लोग हैं मनुस्म मनुस्मृति को मानने वाले, या आरएसएस के लोग मान लीजिए, तो वो ऐसे लोग हैं, उनको ये तकलीफ सबसे ज़्यादा तकलीफ है।
जी। लेकिन आरएसएस के प्रमुख तो ये कह रहे हैं कि भगवान ने नहीं जातियाँ नहीं बनाई हैं, ब्राह्मणों ने बनाई है, वो तो स्पष्ट शब्दों में अपने बयान दे रहे हैं।
नहीं, ये तो ये तो सही बात है। तो अगली बार आरएसएस प्रमुख कोई ये कहना चाहिए था, अगला क्या नाम आरएसएस का दलित होगा कोई अध्यक्ष बनाना चाहिए, जातियाँ नहीं है।
जी जी।
मैं तो कहता हूँ अगर ये बात आप लगता है तो एक कोई दलित को बना दो, कोई महिला को बना दो अध्यक्ष उसको आरएसएस का बनना चाहिए संविधान।
जी।
अगर आपको लगता है जातियाँ हैं नहीं है तो जातियाँ नहीं है तो जातिवाद तो तुम ही फैलाते हो।
जी।
आज आज जो आज जो व्यवस्था वर्ण व्यवस्था है तो ये, ये सच्चाई है। जो अगर जितना भी यहाँ पाखंड है वो ब्राह्मणों का ही दिया हुआ है। ये मोहन भागवत जी अब स्वीकार किए हैं या उनकी एक इसके पीछे एक राजनीतिक चाल भी है।
जी।
या अभी चुनाव आने वाला है, पार्लियामेंट में गद्दी हिल रही इस समय, डामाडोल पड़ी हुई है, हाँ, क्योंकि तीसरा मोर्चा लगभग तैयार हो गया है और पब्लिक, आम पब्लिक इतनी त्रस्त है, आम व्यापारी इतना त्रस्त है, शिक्षा में महिलाएँ इतनी त्रस्त हो गई हैं, बेरोजगार हो गए हैं, लोग पढ़े लिखे रोडों घूम रहे हैं डिग्रियाँ लेकर के, तो अभी उनको, अब उनको लग रहा खतरा हमारी सत्ता जा रही है।
जी।
तो अभी देखो क्या क्या बोले, उम्र भी हो गई।
अभी अभी इस पे स्वामी प्रसाद मौर्य के बयान के बाद भी राजनीतिक हड़कंप पूरा उठी हुई है।
हाँ हाँ, माननीय मौर्य जी ने जो बात कही है देर में ही सही, लेकिन समझ में आई उनको।
जी।
अभी बिहार में हमारे मंत्री जो चंद्रशेखर जी हैं उन्होंने भी कहा, हाँ, तो ये इनको तकलीफ अगर, अगर है, जैसे मान लीजिए दो बच्चे उन्होंने बैठा ले हैं तो भाई मंत्री जी को बैठा ला जाए, उनको भी बैठा ला जाए।
जी।
ये पुलिस जो है ना अपनी मनमानी भी करती है या सत्ता के दबाव में करती है। तो अगर अगर कानून हमारे संविधान में उन, उन दो लोगों के लिए बनाया गया है तो वो अगर दो, दो, दो मिनिस्टर हैं या और भी लोग जैसे यहाँ पर चिल्लाते हैं या मतलब कुछ संदेश देते हैं तो उनको भी मुकदमा होना चाहिए। ऐसे नहीं कि खाली जितना भी कानून है वो गरीब पे लगाया जाएगा, उनको हड़काया जाएगा, धमकाया जाएगा। तो ये ये पुलिस का जो काम है, ये गलत काम है, गलत रवैया है। हर पुलिस को भी मैं संदेश देना चाहता हूँ कि पब्लिक को परेशान मत करो। पब्लिक जब अपनी पर आती है तो फिर दिशा और दशा सब बदल जाता है।
तो इस समय जो ग्रामवासी हैं सीतापुर के कटेगरा के, वो डरे हुए हैं, घबराए हुए हैं, लगातार फ़ोन पर संपर्क उनसे हो रहा है और वो गुहार भी लगा रहे हैं कि हमारे इन युवाओं को बाहर निकाला जाए। पुलिस बहुत दबाव बना रही है उन पर, क्योंकि वो पाँच दिन की बुद्ध कथा थी। बुद्ध कथा सुनने के बाद गाँव वालों का, गाँव वालों को एहसास हुआ कि हम बहुत गलत कर रहे थे, डॉक्टर अंबेडकर तो हमारे लिए बहुत कुछ कर गए हैं। उसके बाद उन्होंने उन प्रतिमाओं को, उन प्रतीकों को अपने घरों से हटा दिया। इससे किसी को क्या आपत्ति हो सकती है?
इनको आपत्ति मैंने बताया ना, उनको कोई देवी देवता से मतलब नहीं है, बस उनको इशू बनाना है और हमारे लोग तंग करा, तंग करके ये दिखाएँगे देवी देवता को देखो हटा दिया तब तुम्हारे साथ ऐसा हो रहा है।
जी। जी।
ये मूर्खपंथी की बात है, लेकिन हमारे सब युवा युवा के हमारा पूरा भोजन जाग चुका है। अरे हम अपने घर में नहीं रखते तो अब हम मर्जी होगी उसकी फ़ोटो रखूँगा, ये कोई कानून थोड़ी है।
जी जी। जी।
अगर ऐसा ही है तो फिर बाबा साहब के अपने घर में क्यों नहीं फ़ोटो लगाते आप?
जी।
भाई बाबा साहब को लगाओ। और फिर दूसरी बात तो हम तो कहते हैं पुलिस को और इनको बीच में आने नहीं चाहिए। हमने देवी देवता को जब तोड़ा है या मान लीजिए हटाया है, जो भी अपने तुम समझो मतलब नहीं है, तो हमारी हमारी देव, देवी देवता और हमारी आमने सामने की जब लड़ाई है तो देवी देवता खुद समझेंगे।
जी।
इनको बोलने की क्या ज़रूरत है भाई, इनको क्या तकलीफ है भाई?
हम्म।
इतना बड़ा पावरफुल उस ज़माने में क्या न क्या नहीं दिखाते हैं टीवी में, तो देखता हूँ और फिर उस पर विचार मंथन करता हूँ कि उस टाइम पे अगर इतना था तो आज तो वहाँ इतना भी नहीं है।
जी।
आज तो अगर कोई बात बन जाए तो संविधान और कोर्ट है, तो देवी देवताओं को भी कोर्ट में जाना पड़ता है, तो कोर्ट में जाना पड़ता है, तो संविधान में जाना, हम तो संविधान शरण में चले गए, जो पड़ता है वो चला गया।
जी।
तो इनको तकलीफ सिर्फ और सिर्फ हमारी जागरूकता से है और कुछ नहीं है। और उनको संदेश एक ही अब पूरे देश में बात अभी पहुंचेगी, लगभग आपने पहुंचा भी दी है और इस, इस इंटरव्यू के बाद में पहुंचेगी।
जी।
और मैं तो पुलिस को एक माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से एक संदेश देना चाहता हूँ कि अनर्गल किसी को परेशान ना करें, ठीक है, वरना ये फिर अभी तो सीतापुर सीतापुर का मामला है, पूरे देश में उछलेगा और फिर धरना प्रदर्शन होंगे या फिर जो भी संवैधानिक कार्रवाई हम लोग कर पाएंगे, रोड पे उतरेंगे इनके लिए।
जी। तो Samta Awaaz TV के माध्यम से हमारा भी सीतापुर के ग्राम कटेगरा वासियों से ये अपील है कि अपने क्षेत्र में शांति बनाए रखें, पुलिस प्रशासन पे जाके अपनी नियमित जो कार्रवाई है दिनचर्या की, बीस पचास लोग वहाँ पर जाएं और उनसे अपील करें और देखें इस मामले में आगे क्या हो सकता है। बाकी हमारी जो वकीलों की लॉबी है उस तक भी संदेश ये पहुंचा है। आगे देखेंगे इस खबर में क्या नई अपडेट है। बने रहें Samta Awaaz TV के साथ, क्योंकि Samta Awaaz TV वो दिखाता है जिसे कोई नहीं दिखाता। खबर के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में लिखिए ज़रूर, और हाँ, चैनल को अभी तुरंत सब्सक्राइब कर कर घंटी पर आल वाला बटन दबा दीजिए, क्योंकि हम जो खबर लाते हैं वो अपनी जान पर खेल कर आपके लिए लाते हैं।